टीबी एन देखनवाले समुच्चे दर्शकानू दविंदर सिंग बेनी पालवलों प्यार अते सत्कार सहत सत्षिर्यकाल सहित संसार विच तुह डास सबनादार निगा स्वागत अज लंबे समित बाद एक वर फिर तो डॉक्टर अरिदमन महाल साब आपने प्रोग्राम दुरान शामल होन जा रहे ने पिछले प्रोग्राम मादा तुसी परपूर होंगा रादेता तो हाट दे कुछ जड़े सुजा सी उनना दे मदे नजर आज जैसी एक कोई विशे नो अदार बना मागे ते उदे उते डॉक्टर साब तो जान करी लमागे कि एक की क्यों खानी चाही दी है इदे की फाइदे है की नुकसान हो सकते है जा केड़िया केड़िया बमारिया तो एरहा तो सानो निजात दवा सकती है आज सब तो पहिला डॉक्टर साब दा स्वागित कर दे है डॉक्टर साब जी आनू सत्षिरियकाल स्वागित है जी सत्षिरियकाल बौद मेरवानी तो अटी और सारे दर्शिकाल डॉक्टर साब बीते प्रोग्राम मा तो जड़ी एक लोक रहे निकल के समना है उए सी के किसे एक चीज नू खानवाली नू हामता और ते हल दी आम करांदे विच दालांदे विच सबजीयांदे विच जान लोक कोई साट फेट लागे जा वर्त लेया करते है के हल्दी दे बावत विस्थारत जान करी जित्ती जावे के हल्दी किमे लेही जा सकती है कौन ले सकता कौन ले सकता कौन ले सकता केड़ियां बमारियां तो नजात दबाओं दी है हल्दी दे मतलग जान करी सांजी करें सब्सक्तों पहला ता ए दस्योंजी कि हल्दी हर कोई व्यक्ति ले सकता है जे ले सकता है तक कि में जे नहीं ले सकता था क्योंजी हल्दी साथे समाज दे विच मुड़ कदीम तो वर्तों होंदी रही है जदू रसोई है आपनी होंथ चाहिए रसोई तो पहला अग आपनी होंथ चाहिए तो हल्दी हजा आपन स्वार्ण हए लॉ के लॉस्से लैंगविज च आपना हुए लॉस्टि綑 ज्यटी कहा है help मसालियां दा शहाकार है जिड़ा साटीर सोई दा शिंगार है हमेशा तो बाराखान्या वाली लून दानी दा कर दे रहे हैं पोदे बिच नंबर पहला होंदा है है हम क 나 एकल औरेस किता तो नदवी सोच्व धाकर खमन्या में सब्सक्राणि सब्सक्राणन कर दोत बारई गएर यूस्टे के अक्सटर्न नहीं पैना शुद्सक्राणी है जानी अंदर सटान लग जानी या तो से बेले आने कहना तता तता दुद लियाओ विज अधा चमच चमच हल्दी दा कोल के नकपड के बच्चा यह ते नकपड के प्यादियों स्याने तो उन्हों उता प्यादियों तो जिते एदा एक्स्टरनल यूज सडियां मैर्जेस देविच हुंदा रहा है कि हल्दी ते जंदन दा वटना जिसके नदियां बौत सारे जड़े ओपली पर वहाव हुंदे सी उनना दूर करनवास दे वरतिया जानदा सी सट फेट फोड़ा फिंशी दे विच एदा एक्स्टरनल यूज जानदा सी और उस्तों बाद इस सड़ी सबजी पाजी दा टुट अंग्रिया खाले है कि जिन्नी दे तक सड़ी सबजी पाजी दे विच पैंदी उन्हों अदूरा संदी लिएक एदा अरसी जड़ा ओ स्व अग्र हर रंग ग्रहां म अग्रहस जानुरफ करने पादे आए पर इक दोबीज आति जड़ी खीट ही जड़ी हीले जड़ी मैडिसानल वेलूओ अ धीजड़ी ओक नग्यम भेट विचंव भी बेचान लय हूए रोग हाइए रोग दे द्रम्यान रोगी नोटीक कर कि एक प्रवेंटिव कहने हैं की इनुप प्रवेंटिव तोर्टे भी पर्ट आजाना सी क्यूरेटिव देत ऑड़ते और रियेब्नीटिटिट्व तोर्टे भी पर्टे जाना सी सब्जी पाजी फेज़ करके पाई जानादी सी कि जिन्ना में है सब्जी पाजी वारों खुआ अतों पैलिया तों फीघ्ट चो मार्किर्ड चो लेके ओंदे सां पिर चेंट कई तरह दी पंगस तरह दा बैक्टीरिया पिर चुंदी सी उस सारी चीज नूँ खतम करने लए असी जिते असी लसन प्यास दी वर्तों कर देशा उते हल्दी दी वर्तों में हुंदी सी तैल मलाके वी खास करके सरों ता जीदेच अपने बहुत बड़े गुंध अगर अगर स्ट्रक्राइब नाकर मसाले देविच पालेंदे सा ते असी एंशोर हो जांदे सा शानू पक्का हो जानदा से कि अगर देविच कोई भी चाहे वो बैक्टीरिया सी वो वाइरस सी वो फंगस सी खतम हो गया है सो एस करके असी सबजी पाजी दे थ्रू असी एदी इंटर्नल एडमिन्स्ट्रेशन कर दे रहे हैं ते जदो वैद हकीम गुनी सियाने जदो उना दे कोल मरीज आंदा सी ते वो हल्दी दी दुबाई दे वर्तों कर दे सी और वर्तों दा परचार मैं मी पिछले तियां चालियां साला दो रेडियो टीवी स्थे कर रहे हैं कि मैंनों इस गल्दा पक्का पता है कि आज तो वी साल पहला जे कैनेडा दे वेच एक कंटेनर इंपोर्ट हुंदा सी हल दी दा आज 10 कंटेनर अधी जड़ी मैडिसनल वैल्यू अधी जड़ी हीलिंग वैल्यू अधी जड़ी प्रिवेंट बहुत सरय बिमारियां तो बचा के रखना वोधी वैल्यू जड़ी है यह बहुत ही ज्यादा अमीर है सो हल दी जड़ी है यह सिद्धे तौरते डारेक्ट असी यह दी अद्मिस्टेशन कर सकते हैं एज मैडिसन जदो असी अद्धे गलाज पानी दे विच अद्धा चमच्राव टाही ग्राम कोल के गरम गरम दुद्दे नाल एदा अनुपान जड़ा ओ गरम दुद्द है कई कि लोगा नुद्द सूट नहीं करता जड़े के लेक्टोस तो सेंसित होंगे ओ किसे विले चाह नाल या दूसरी किसम दे दुद्द विच मला अलग सकते हैं लेकन गरम दुद्द जड़ा एदा अनुपान गरम दुद्द नाल सानों यह लेनी चाही दिया है उन यह लेनी दुद्द दुद्द मन्द पर बाब हो गया यह किसे करके भी चरम रोगां दे करके रैशेज हो गया खारश हो गया उथे यह बहुत मुफीद है यह दी डोस जड़िया ओ पंच ग्राम बन जान दिया टाई ग्राम स्वीरे टाई ग्राम शामनों गरम दुद्द विच मला को tai जट्द के किते साथे कोलो सिर्तो बल्गम लेकतिया है जिन्नों साइनो स Clayton's कि और ओ मुदा छृद चिंए पिले रंग दी होंदिया फिर स्टने पीले रंग्क दी तुसी मिरेकलेसली एक मंतरमुग्द करतन वाली चीज है के असी जदों अद्धा चमच शामी अद्धा चमच स्वेरे गरम दुझ बोल के लेनेया ते साइनो टैस साइटिस बरगिया बिमारिया नों बहुत फाइदा कर दिया यह भी हो गया अपर रेस्पिरेटरी कले तो यह तोड़ी बॉड़ी दे विच्छों इस जड़ाया वह उस कर दा तो ओधिया फ्यूम्स ने जड़िया वह उपर नों दिया किसे विले गला दर्द कर दा किसे विले गला दुख दाया फिर स्नीजिंग भी हुंदी नक्चों पानी बगदा रहना है तो यह बहुत मुफी है जो एक्सटर्नल रेस्पिरेटरी अपर रेस्पिरेटरी टे लोर रेस्पिरेटरी जदे बिच्छे क्वादेश संबंदत कोई भी बिमारी हो बिचे और अस्थमा चाहिः ब्रॉंकाईटस है चाहिआ हो इंट्रस्टी इसिया भी हो डिजीज और पिछले दिनी असी और ओदे विच असी जदो टीच प्रीच ते प्रफगेट कर दे रहे हैं हल दी दा बहुत वड़ा उपयोग सामने निकर के बाहर आया है सो शक्ती दियां बिमारी में ते साइनोसाइटस देनाल संबंदत बिमारियां दे उते इदा बहुत वड़ा असर दिखता है जदो के ते चमडी दियां बिमारियां जिदे विच सुराइसेज है जिदे एगसीमा है जिदे डर्मटाइटस है जिदे सुक्की खारश उंदी रहन दी है यह अजमार के विखन वाली चीज है जदो असी एदा सुवीरे ते शामनों रेगुलर इंटर्वल्स पे उपयोग कर जाते हैं एक हफ़ते तो लेके दो महीनेया ता कि दी वर्तों कीती जा सकते हैं इडिपेंड करदा है कि जडिए बिमारिया ओक किनी की तकडी है जो बोदे ना लड़ एक लिदी दा गल्ड़ जाना है जब्साब इते एक सुवाल पैदा होंदा है तो पहला मैं तो आनों र पहलती ले लेंदे है एदा मतलब की एक महीने तो वद समय वास्ते नहीं लेनी चाहिए दीजिए एकसेस ओफ एबरीधिंग इस बैड जदों असी फार्मूलेशन बनाके इन द्वाई दी तरह वर्तों कर रहे हैं पंच ग्राम रोज दी टाइग्राम स्वेरे टाइग्राम शामनू फिर साधे कुल सट दिन तक लेनी इनाफ हों दी है ते जे तुसी रेगुलर लेना चाहों दे हो यह जड़े लोग लेने हो उन्हाँ वास्ते दो तो टाइग्राम रोज दी बहुत है इनीक ते सब्सी पाजी चान दे आती हो चुकें तो यह फर्क है जिते स्पेसि जबादी बोच सब्सी चाहल दी होना यह दा दिवाई दा पर्माफ देना सी कि सब्से कि साधे अंदर किसे भी किसंदी इन्फेक्शन एन्फ्रीशचन है असी त्कषी कर सकता है जी अच्छा हून में जी लोगत बहुत कारगर था हुदी है आज तक बौतियां कोड़ों जा बजर्गां कोड़ों सेानिया कोड़ों एही सुनदे आ रहे हैं के बहुत चंगी है बहुत चंगी है पर मैं किते किते एही सुनदा है के हर एक बंदा है नो ले नी साकता है ए मित है जी के हर एक वास्ते है कारगर है जा इदे वच कोई सचाईया के हरे एक व्यक्ति में फिट भी नी बैठ दीजी। सौचों नडेन में लोका नू इफिट बैठती है। एक नू शेयद ना बैठ सकती होगी। यह ता हर किसी चीज जी। एक नू ता रोटी भी नी फिट बैठेगी। एक नू ता दुद भी नी फिट बैठेगा। एक नू ता बहुत सारे यह एक्सेप्शनल केसिस होंदे है। लेकर 99% केसिस नू एक कुछ निक हैं दी। खास करके जो आसे यह दा सौराइसिस। बहुत ही प्यानक बैमारी है। खास करके साथ को कैनिडा यह वेस्टन हेमस्पियर दी गल करिये। यह बहुत ही बुरीयत तिन महीनिया दे बच्चे को लेके पचासी साल दे बज़रुता के सौराइसिस को पीड़तने। कि अग्षांओ जाएं पशाण संटी जाएं आदी चाहिए है। स्क Alors थेल्प स्रीसिज भी हो सकता है। ऑब्रातीक सट भी होंदा है थी को लिए आलोगत ब़ॉडवर बाडी भी होंदा है। उनना दे फोल्स दे विच इदा बड़ा मंत परभाव होंदा है वह बार होता सिक्री दी तरह उतर दा रहेंदा खुशकी दी बिमारिया नों कहा दे लेकर अंदर सुजन हो जा दिया है जिन्हों आर्थ्राइटेस भी कहन दिया है दूटू सुराइस तो सुराइटेक आर्थ अशली इदा एफेक्ट है के तुसी हरान रह जाते हो परेदेच प्रहेज बड़े जरूर चाहे ओ शाती दिया बिमारिया नाल चाहे ओ साइनुसाइटस चाहे ओ चरम रोगोन चाहे फोड़ा फिल्सी होवे ओ दे लई तो आनू कुछ चीजां दा प्रहेज रखना पाएग है जिमें काॉस एंड एफेक्ट थियुरी दे विच नुदा है कि आज चीजां ने लैन इदाकारण बन जान दा है वो दे वेच यीश्ट होया खमीर होया बेकरी प्रोड़क्स सारियां होई या खोड अचार चटनियां मुरब्वे टपा बंद पाउच बंद बॉटल बंद ए फूग जेड़े के साधी को लेते पर चल लेता है चर्म रोगां दे विच अपर रेस्टी रोड लेस्टी इन डिजीज दे विच इस सारा कुछ बंद करना हुंदा इदा प्रेज करना हुंदा फिर असी हल दीदा प्रवाब देख साथ है तो एथे ही नहीं मैं यह भी दसना चामांगा के बहुत वारी स्टाडिक पुल और तना ते फेस्टे सी बहुत केमिकल यूज कर रहे हैं क्योंकि हर इंसान कर ली औरत नहीं अपना चेर ते वाइट पिगमेंटेशन होँए ब्लैक पिगमेंटेशन होँए मेंज तब्बे होन चाहे ओ सफेद होन या काले चेर्कल होन या त्यान पैजांदियां ओ होन या पेस्ट दा रंग वैसे ही कलश्च होँए यह काला होँए तो तनी हल्दी बड़ी पर पूर वर्तनों की करती जा सकती है ओदे विच मैं एक दसना चामांगा के हल्दी दा वटना जी मुड कदीम तो के यूस हुंदा आर्या सिगा ते ओस वेले फिर चम्री दे उत्ते जदों एहोजे मंद प्रभाव हुंदे है ता असी एदी एप्लीकेशन करके एदी पेस्ट बनाके एदी लेवल न्यूटन होता है एक चमच मन लाओ एक चमच मक्षण अग्दा चमच उदेच हल्दी और अग्दा चमच जे गलिसरीन होवेता था ता जी नहीं थे विटर्मिन ए ते कैप जेल्स क्योंकि ऑईल होंदा है तो यह जेल्स में दिया चार्सु छेस्ट है मैं दी और त फेस नूँ साफ करना होएगा कादे नाल अद्दा चमच निंबूदा रस अद्दा चमच गुलाब जाम इन दोना दा कोल जड़ाया ओदे नाल फेस्ट खास करके फेस्टे एक्सपोस्ड एलिया चंगी तरीके देनाल साफ कर लो जदो बिलकुल साफ होजे फिर इदी करने हैं जो साफ करने हैं ने के प्वेस नगे मशा हरते हो जेते मैं पांज रिया तो उस तो बाद गरम पाणी देना तोलो हल्दी या रंगल आएगी एक खास किसम दा कपड़ा पाके या खास किसम दी शर्ड पाके तीसरे दिन जेडी तो अड़े फेस दे उते ग्लो आएगी तुसी कदे नी विखी खास करके उना चींजा दा मंद पर बाहव जड़े असी क ये मिकल कॉस्मेटिक्स यूज कर दें पाटी ते जाना है किसे फंक्शन ते जाना आएगी बाद सारा लेडी इस ने जड़िया को यह दी वर्तों कर दिया वो टेंपरेरी ली ते सानू गलो दे रही है तेंपरेरी ते सानू रंग दे रही है बहुत बादी ते साथे फेस से उपर कवरिंग दिन दिया है लेकन वो दा अल्टीमेट डेमेज है तो इनु जिनना कट तो कट समासी लाइए उनना चंगा आओं दिया है इस सब तो पहला पेश वास करके सानू एन नेच्रोल जड़ा है इधा ट्रीटमेंट ही करना चाहिए यह देना आज तुसी विख दिया दा मेरे साब नल सब तो सस्ता का टंग तरीका है जिदे नल बहुत सारे तो अड़े पैसे बच सक देया पुदरती तौर तरीक है और मुड कदीम तो अप्रूब चीजाने जिनना दा कदे नुक्सान नहीं होंदा तो इस फेस केर वास्ते तुसी यह दी बच्टों भ नो कुछ बजारों बहुता महिंगा खरीदना पाएगा ते ना उदे साइड एफेक्ट होंगे इस चमडी नो तो अड़ी बहुत खूबसूरते चमत करी बना देगा खुद मोटे तारते जिसना तुसी सुराइससता दसे पार चमडी दे रोगा वारे दसे है जा अलर्जी गुष्टे वावत दसे है हाल दी होर केडिया केडिया बंमारिया था बहुत बहुत बढ़ा तो अगए अगे बहुत वारी प्राज बिमारी यह खासकर करते उन्हान भोच आंदिया जन्हान चरम रोग केड़िए उन्हान केंदे है ट्वेंटी नियल डिजीज नौमादी हैं बेमारियां नौ सुक्के ने नौ आदी दोनों साइड ते कलश आगी है थले पस पर ही रहेंदी है पीड होंदे रहेंदे हैं बड़ी आपकी है खास करके सर्दी दे देना जदोंसी लंबे समय उन्हों खराब हो जांदे हैं नौ आदे अगर उननों तुसी ठीक करना ततता ततता चिनना बीर कर सकते हो उनना नेल्स लेखते लाके बाद जो देते कोई रैपर पाके ताके सारी रात लगा रवें नौ टेंपरेरी लिए पीले हो जाणके हल्दी दे करके पर विमारी दा नास पुट्रिया जाएगा और बिमारी नहीं रहेंगा तो फंगल जीज़े ले लिए बहुत ही फाइदेमन्द है तो जित्ते ए चरम रोगां देली कम कर दिया है हां मैं यह भी दस्ता जावां बहुत छोटे बच्चे तिन मीने दे बच्चे नू सुराइस से साथ तुसी उन्हों खान नू कुछ देनी सकते दवाई कोई देनी सकते छोटे नू रोगां के मैं इनफेंट्स दी कल करना बल्के डीट्स दी गल भी करना है इनफेंट्स नो तुसी एक चमच चरों दा तेल क्योंके साउच दे बहुत ज़ोने एक चमच चमच तरोंदे टेल अग्द्दा चमच हलदी और एक लसं दी तुरी इनु स्दाभ लों तेल वर्तों वर्तों करो ते बच्चे नू बहुत अराम आजेगा रिलीफ आलेगा जित्के उपर्वां करना करदा सी, प्रेशिस कर रहें, नौ माररें, आपनों अराम मिल जाएगा जितके तुसी टक्ट्री या बहुत सारी या बजारों खरीद के क्रीमा या लोदे उते तुसी कर्दी क्रीम बनाके विए दी बथों करो इदी लगातार वर्तों दे नाल जिड़ा एक्स्टरनल पर भाव है तुराइस इस दा वो भी चला जाएगा जो दो हैं उसी तुरा बात लेलो उसी फिर पहला दी तरह दो के हल्दी दा कोई इसां दा रंग दा प्रवाव नहीं रहेगा तो एस करके जिते ट्वेंटी नेल्स दी गल कर लिए डिजीज दी गल कर लिए या सी बच्चे आदे स्टॉइस च्टरनल यूज दी गल कर लिए ज जो दो जोड़ां दियां दर्दा हुंदी हैं तो थे जिदो तरिकटू दी वर्तों के नेया किसे दूसरे प्रोग्राम चोदी वी गल करांगे वो थे सी हल्दी वाला दुद्ध गोल्डन मिल्क दा ना ती साल पहला असी दिता सी आज दुनिया पर्दे वेचे पर चल लेत चाहे वो गौट होवे चाहे वो युरेकिसिड वदा होन करके बाडी दे विच एकस्ते पेंज होन उते भी हल्दी दा बहुत बड़ा उप्योग है हल्दी बजारों भी मिल दी है हल्दी लोग सुकी भी ले उदेने हल्दी लोग अगठी भी ले उदेने फिर हल्दी केड़ी होवे क्योंकि आमतार उता बजारा आदे विचे पैक नाच हल्दी मिल दी हुदी है क्योंकि तो नो पता है कि इना मुलकानिया वक्रिया मजबू पुरियां ने उनता पंजाब दे विच भी लोग मैं देखिया के करा दे विच बहुत सारी हैं काट चीज जान दी अगाउन दी वर अगाउंदे है बजारी चीज जान दी उते बहुत डिपैंड कर दे है हल्दी के में कितों खरीदी जागे जी फिर अधर बैस्तरीका है कि सुकी हल्दी क्योंकि ए जिंजर अधरक दी फैमली चोवान कुझी वे खन्नुई कुझी लगए हल्दी सुकी मिल जागी है जी जी सुकी हल्दी बजारों खरीद के गडियां करीद के उन्हों चामें कि 10-15 दिन मास ते सुकालो हावा फिर चैंकी तरह सुक जागे जे सुकन को बाद इन्हों एक वार गरम पानी दे विच्चों दी लंगा ले पानी उबल्दा ना होवे गरम होवे विच पाके कड़ लो ते फिर इन्हों श्यामे श्रकालो चदों इस सुक जावे इन्हों अब आप तरद्द कर लो तोड़ी कोशिश कर लो तोड़ी मेंद करनी पहेगी कि सुकी हल्दी बजारों ले आखे उन्हों करम पानी दे विच्चों परशुका के उन्हों कुट के कपड़ शांद करके बनानें दे वो तैट इस दी बेस वार जी मतलब जाणकरी देती है अखीर दे विचे जेकर हाल्दी देनार सबंदत कोई होड़ जान करेने दी होवे कुछ के चंद कमेंटां दे विच उसनों समेटिया जा सकता है जी हाँ असी कर दे विच हल्दी दी वर्तों भी कटा चुके हुए रसोई दे विच जित्थे किते असी यो बारा खाने वाली लूंग दानी दा जिकर करने हैं कोई भी तो अड़ी सब्जी पाजी नहीं होनी चाहिए जिन्हों तुस्हीं हल्दी देना अलग कुछ नहीं करते हैं तो कोशिच ए करो कि जित्थे यसी लसं प्याज अध्रक्रमाटर इना चीजां दी वर्तों करने हैं इना दी भी थेरापीटिक बेंदी वर्तों कि दिप्रमाटर इंटी चीजां अझी ऑन वर्तों करसके ऐनी करने चाहिए सब्सी ज़्रोर करने चाहिए जिगें नौर्मिली लेना चाओ देया दो तो टाइग्राम रोज रोटेंच और होल अफ दा लाइफ ले सक देया लेकिन जदो यह दा मैडिसंदा यूज करना है उस विले इसी टाइग्राम स्वेरे टाइग्राम शामी गरंदुद्द विच मला आके लिए तेस यह देखो लो एक दवाई नानो ज्यादा फाइदे ले सक देया जो मैं देखे है कि एंटी इलर्जिक एंटी सेप्टिक एंटी इंटी इंप्लमेटरी सूजन होवे दर्द होवे तो आनो बलगम होवे जो ना दिया दर्दा होने इन सारे विच्छी खलती का बहुत घुनका है जे सो डुट सब अखीर दे विच्छी जानतों मेरा जड़ा है लेकन वाटसेब दा इनबर मेरा जड़ा है ता इंडिया दा लेकरन वहमेशा चले दा होंदा है मैंनों कोई भी उदे ते मेसेज आएगा, कोई भी उदे ते कॉल आएगी, मैं इमिजियेटली जवाब नहीं दे रहा, ते मैं ज़रूर जवाब देना है, ओ नमबर तुसी ज़रूर नोट कर लो, ओ इंडिया दा नमबर है, 988-895-901, 999-8889-539-01. अगले प्रोग्राम दे विच किसे होर मसले दे उत्ते, किसे होर बमारी दे उत्ते, फिर घल बात करांगे, तन्वाद सच्रीकाल जी. दोस्तो एसन डॉक्टर अरीदमन माहल जिनना ने हल दी क्यों लेनी चाही दिया है, हल दी दे फाइदे की है, नुकसान की हो सकते है, केडियां केडियां बमारी या वास्ते एच्चमत कारी घुन तोहनु दखा सकती है, उमीद है के तोहनु एप्रोग्रम चंगा लग्या ह आप भी तुसी अपनी रिसोई दे विच्चुई के में अपना इलाज कर सकती हो, इदे मुतलक तुहा नु ए जान करी चंगी लगी है, तक किरपा करके कुमेंट बॉक्स विच भी लखियो, ते बाकियां तक अग्गे ए जान करी पहुंचन वास्ते, साड़े मददगार भ देनी पाल नो आगे आदेओ, सत शिरियकाल तेरा प्राखा।